राजनितिक उथल पुथल से लगातार जूज रहे बिहार में एक और बड़ा राजनितिक घटना क्रम होने जा रहा है और इस बार इस राजनितिक उथल पुथल कैसी कार हो रहे हैं राश्ट्रिय जनता दल के अध्यक्ष लालू प्रशादियादव जिहां लालू प्रशादियादव का राश्ट्रिय जनता दल एक बड़े राजनितिक उथल पुथल काब में बचने वाला है और वहां इस बार राश्ट्रिय जनता दल के बिहार प्रदेश के अध्यक्ष की कुरसी पर तलवार लटक गई है आप सही सुन रहे हैं बिहार प्रदेश की जो अध्यक्ष है जगदानंद सिंग जगदानंद सिंग की कुरसी उनकी जाने वाली है और उनकी जगह पर अब नए अध्यक्ष की ताजपोशी होने वाली है और इसके लिए लालू यादब की पाटी ने पूरी तयारी कर ली है कहा जा रहा है कि तेजस्वी यादब भी इस पर सहमत हो चुके है और महज कुछ महीने ही प्रदेश अध्यक्ष का प्रभार समालने वाले जगदानंद सिंग की अब बिदाई की तयारी कर ली गई है उनकी जगह अब नए अध्यक्ष के रूप में जिन लोगों के नाम की सबसे ज़्यादा चर्चा है और माना जा रहा है कि तय है उसमें राजद के वरिष्ट नेता अब्दुलबारी सिद्गी का नाम सबसे उपर चल रहा है अब्दुलबारी सिद्गी को बिहार प्रदेश राजद का अध्यक्ष बनाया जा सकता है उनके अध्यक्ष बनाने को लेकर के लालू प्रसाद यादा और तेजस्वी यादव की सहमती की बातें की जा रही है और रूठे जगदानन्द को अब पार्टी के प्रदेविहार प्रदेश के अध्यक्ष की कुरसी से हटाने की पूरी तयारी कर ली गई है दरसल राजद अध्यक्ष के जो अध्यक्ष बनाए गए थे जगदानन्द सिंग उन्हें अध्यक्ष बनने के बाद से ही लगातार राष्टे जनतादल में उनको लेकर के एक असंतोष देखा जा रहा था जगदानन्द सिंग प्रदेश का अध्यक्ष का प्रभार तो संभाल चुके थे लेकिन वे लगातार अपने वे बिहार अध्यक्ष की कुरसी पटना में में रहती है से वो हटे हटे थे वो पहले एक महीने तक अपने गाउं में रहे बाद में वो दिली में लालू यादव से मिले और उसके बाद यहां तक इस्थिति हुई कि उनके बेटे जो सुधाकर सिंग बिहार में कृशी मंतरी थे उन्होंने भी अपने मंतरी पत की कुरसी छोड़ दी और यहीं से जो पार्टी में उतल पुतल की स्थिति देखी गई उसके बाद से यहत्तय माना गया कि जगदानन सिंग अपनी कुरसी छोड़ेंगे और अब जो ख़बर सामने आ रही है उसके अनुसार जगदानन सिंग को कुरसी से हटाने की तयारी कर ली गई है उनकी जग के हैं विधान सभा में नेता विरोधी दल चुने जाने के बाद उन्हें अपने प्रदेश अध्यक्ष की कुरसी छोड़नी पड़े थे और फिर यानिकी वर्ष 2019 तक वो लगातार पार्टी में अलग-अलग पदों पर सक्लिय रहे थे सिद्दिकी को अब एक बार फिर से बरी जिम्मेदारी दी जा रही है और अब्दुलबारी सिद्दिकी के बारे में कहा जा रहा है कि उनको इसी महीने के आखिरी सब्ता तक राजद प्रदेश अध्यक्ष की कुरसी मिल सकती है दरसाल अगर हम अब्दुलबारी सिद्दिकी की बात करें तो अब्दुलबारी परिशद में निर्वाचन उनका होते आया है और उनकी जो वरिष्था है उसे देखते हुए पार्टी में जो यादव मुस्लिम समीकरन है यादव मुस्लिम समीकरन को साधने की नियती के तहत अब्दुल बारीज सिदिकी को बिहार प्रदेश राजद का अध्यक्ष बनाने क चर्चा चल रही है का जा रहा है कि जगदानन सिंग ने दो दिन पहले ही लालुयादव से दिल्ली में मुलाकात की उन्होंने मुलाकात करने के बाद वे वापस बिहार आये और अपने जिले कैमूर लोड़ चुके हैं वो पतना कार्याले नहीं गए थे जिस कारण से राज स्वियादव भी सहमत हो गए हैं और उनकी जगह अब राजद के वरिष्ट नेता अब्दुलबारी सिद्धिकी को बिहार प्रदेश राजद का अध्यक्ष बना करके मुस्लिम यादव समीकरन यानि की जो लालुयादव का एमवाई समीकरन है उस एमवाई समीकरन को मजब स्वाम अफडेट्स के लिए कि राजद के प्रदेश अध्यक्ष की नई पूर्शी को किस दिन अब्दुलबारी सिद्धिकी को किताज पूसी होगी आप हुमारे साथ बने रहिए न्यूज फोर नेशन पे